हेलो, असलाम आलेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं दुआ करती कि आप सब लग अच्छे होगे तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कि कई बार देखा होगा कि महिलाओ के बगल में घांट जैसी हो जाती हैं तो उसको केसे ठीक करें या उस गांट को केसे बिटाई तो फ्रेंड्स अभी तक आपने हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज जल्दी से चेनल को सब्सक्राइब कर लीजे और अगर वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और और आपका कोई सवाल हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखें हम आपकी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं कई बार हमने ये महसूस किया होगा कि अचानक से हमारे बगल में गांट टाइप की हो जाती है हालांकि ऐसी गांटी जादा नुकसा नहीं पहुचाती है पर हम जब इनको चूते हैं तो दर्द होता है फिर भी अगर इसके इलाज टाइम पर नहीं करते हैं तो बाद में गातक रूप ले सकती हैं तो फ्रेंड्स मेरा मकसद है कि किसी को अच्छी राय देना ना कि वीडियो को बड़ी करना इसलिए आप बीरा इसकिप किये ये वीडियो को पूरी देखें इसे दिये गए नुस्के को आप दो बार यूज करेंगे तो मुझे उम्मीद है कि आपकी गांट ठीक हो जाएगी तो आईए बात करते हैं अगर आपके बगल में गांट हो गयो तो आपने तामेसर की बेल के बारे में तो सुनाई होगा ये गाउं में भी दिख जाती है और शेरों में भी मैंने कई बार देखी हैं हैं कि आप तामेसर के दो पत्ते ले लेने हैं और उस पे हलका सा सरसो का तेल लगा कर उसको हलका गरम कर ले फिर थोड़ा सा और सरसो का तेल लगा कर अपनी गांट के उपर बांदे वो पी जब आप सोने लगे ऐसा आप दो टाइम करें मुझे उम्मीद है कि आपकी केसी लगी वीडियो लाइक करे जरूर करे दन्यवाद